नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, 3 अक्टूबर दिन सोमवार को शारदीय नवरात्रि की अष्टमी तिथि है। पूजनीय पंडित जी ने अपनी शिव महापुराण कथा में अष्टमी का विशेष वर्णन किया है कि जब भी सोमवार की अष्टमी पड़ती है तो दुर्बल संयोग मिलता है। ऐसे अष्टमी पर शिव और पार्वती का मिलन का दिन होता है। ऐसे में यदि हम भगवान शिव और माता पार्वती के समक्ष इस एक उपाय को करते हैं तो हमारे जीवन की समस्त मनोकामनाएं पूर्ण अवश्य ही होती है। क्या करना है आपको इस उपाय के लिए? यदि आपकी कोई विशेष मनोकामना है या फिर कोई कार्य है जो बहुत समय और अनेकों प्रयास के बाद भी पूर्ण नहीं हो पा रहा है, तो ऐसी परिस्थिति में आप इस एक उपाय को अवश्य ही करिएगा। आपको इस उपाय के लिए मात्र इक्यावन काली मिर्च चाहिए। जी हाँ, ऐसा माना जाता है कि यदि सच्चे मन से भगवान भोलेनाथ को एक काली मिर्च भी यदि अर्पित कर दी जाती है तो हमारी हर मनोकामना पूर्ण होती है। ऐसे में आप इक्यावन साबुत गोल काली मिर्च को ले लें और ध्यान रखें कि मिर्च खंडित नहीं होनी चाहिए। अब प्रदोष काल में, प्रदोष काल के समय माँ पार्वती और भगवान शिव दोनों एक साथ धरती पर भ्रमण के लिए निकलते हैं। इसी समय पर आपको भगवान शिव के मंदिर जाना है और अपने सीधे हाथ की हथेली पर इन काली मिर्चों को आप रखें और अपनी मनोकामना को कहें। 3 बार Shree shivay namastubhayam मंत्र का उच्चारण करें। फिर इन काली मिर्चों को आप भगवान के शिवलिंग पर पूर्ण विश्वास के साथ अर्पित कर दें और अपनी मनोकामना को कहें कि इस हेतु मैं यह कार्य उपाय कर रहा हूँ, आपकी कामना अवश्य ही पूर्ण होगी। Shree shivay namastubhayam. दर्शकों, मैं आशा करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव। धन्यवाद।